Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल बुनाई लेके आई हूँ। देखिए, इसे आप अपनी लेडी कार्डिगन, जेंट्स sweater और baby sweaters किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, सब में बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी ये बुनाई। देखिए, इसे बनाने के लिए सिक्स के multiple पे आपको फंदे रखने हैं। देखिए, मैंने इसमें सिक्स के multiple पे फंदे रखे हैं और तीन फंदे एक्स्ट्रा रखे हैं। तो मेरे, मैंने इसमें ट्वेंटी सेवन फंदे रखे हैं, ट्वेंटी फोर बुनाई के और थ्री फंदे एक्स्ट्रा हैं, दो एज स्टिच और एक और। ठीक है, तो इसमें ट्वेंटी सेवन फंदे हैं। और देखिए, ये बुनाई आपकी फोर रोज़ में complete होने वाली है। और देखिए, बैक साइड से ये इस तरीके की दिखती है, ये देखिए इस तरीके की दिखेगी। और इससे बनाना शुरू करते हैं। ये आपकी, ये बुनाई आपकी फ्रंट रो से ही स्टार्ट होगी। देखिए, आप बॉर्डर रेडी कर लीजिए। बॉर्डर रेडी करने के बाद ये फर्स्ट जो रो होगी वो वहाँ से आपकी बुनाई स्टार्ट होगी। अगर आप लेडी कार्डिगन में ये बुनाई डालते हैं तो आपको बॉर्डर बनाने की भी इसमें इतनी ज़्यादा नीड नहीं है, क्योंकि देखिए आप जैसे जिस तरीके से मैंने इसमें बुनाई डाली है ऐसे ही आप कार्डिगन में डाल सकते हैं। बट आपको जेंट्स sweater में अगर डालनी है तब तो आपको बॉर्डर रेडी करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको ये बुनाई अप्लाई करनी पड़ेगी। देखिए, मैं बुनाई शुरू करती हूँ। सबसे पहले देखिए, आपको एक फंदा आप उतार लीजिए, ये आपने उतारा। उसके बाद देखिए, ये जो सी सेकंड जो फंदा है ये आपको सीधा बुना है। देखिए, ऐसे सीधा नहीं बुनना है जैसे हम हर टाइम सीधा इस तरीके से बुनते हैं, अभी आपको सीधा इस तरीके से बुनना है। देखिए, ये बैक साइड से डालना है। ये देखिए, एक सीधा बुनेंगे, उसके बाद धागा आगे, एक उल्टा, देखिए धागा बैक, फिर आपको तीन फंदे सीधे बुनने हैं, एक दो तीन फंदे आपने सीधे बुने। देखिए, जैसे ही आपने तीन फंदे सीधे बुने, उसमें से देखिए जो फर्स्ट फंदा है, इस फर्स्ट फंदे को निकाल के आपको इन दो के आगे डालना है। ये देखिए इस तरीके से। फिर आपको एक उल्टा बुनना है, ठीक है, फिर धागा बैक करना है। फिर देखिए ये सीधा आपको इस तरीके से बुनना है, ये देखिए इस तरीके से, ये ठीक है। ये आपका एक इतना बुनाई का पोर्शन complete हो गया। इसमें सबसे पहले आपने एक एज स्टिच उतारा, उसके बाद ये एक सीधा बुना, वो आपने बैक साइड से सीधा बुना, फिर आपने उल्टा किया, फिर तीन सीधे बुने, फिर तीन सीधे में जो फर्स्ट वाला सीधा था उसको दो के ऊपर डाला और फिर आपने एक उल्टा बुना, फिर आपने एक सीधा बैक साइड से बुना। अब देखिए, अब आपको फिर वही चीज़ रिपीट करनी है। पहले आप एक उल्टा बुनेंगे, फिर देखिए धागा बैक, फिर तीन सीधे बुनेंगे, एक दो तीन सीधे, और देखिए उसके बाद ये तीसरे वाले को ये दो के आगे लेना है ऐसे, ठीक है, ऐसे लेंगे। फिर उसके बाद एक उल्टा, फिर धागा बैक, फिर देखिए ये सीधा है, इसको आपको बैक साइड से लेना है इस तरीके से, ये देखिए। फिर आप एक उल्टा बुनेंगे, फिर धागा बैक करेंगे, फिर देखिए तीन सीधे, एक दो तीन, तीन सीधे हो गए। फिर देखिए ये थर्ड वाले को, जो फर्स्ट वाला है, इसको ये दो के ऊपर से ऐसे डालना है, फिर धागा आगे, फिर एक उल्टा बुनेंगे, फिर देखिए फिर ये सीधा आ गया, सीधे वाले को आपको ऐसे करना है, देखिए इस तरीके से यहाँ से डालना है आपको, ये हो गया। फिर धागा आगे, फिर एक उल्टा, ठीक है, फिर धागा बैक, फिर आपको तीन सीधे बुनने हैं, एक, दो, तीन सीधे। देखिए फिर थर्ड वाले को आपको ये इसके आगे निकालना है इस तरीके से, दो फंदों के आगे। फिर आपको धागा आगे करके एक फंदा उल्टा, फिर देखिए फिर आपका ये लास्ट में जो आपका यहाँ पे फर्स्ट में आया था जिस तरीका फंदा वो यहाँ पे आ गया। देखिए इसको आपको इस तरीके से सीधा बुनना बैक साइड से, ठीक है। ये देखिए फिर आपका जो ये लास्ट फंदा है देखिए इसको आप इधर से उल्टा बुन लीजिए, ठीक है। देखिए आप जब वो सीधा आप बैक साइड से बुनेंगे तो इस तरीके की चेन आएगी आपकी, ये देखिए इस तरीके की, ठीक है। अब आपकी ये बैक रो आ गई है। देखिए बैक रो में आपको क्या करना है, देखिए पहला फंदा तो आप उतार लीजिए, फिर देखिए दूसरा फंदा, ये देखिए जो आपने फ्रंट से सीधा बैक साइड से डाला था, अब आप, आपका उल्टे साइड भी आपको ऐसे ही करना है। अभी ये उल्टा फंदा है, देखिए आपको उल्टा ऐसे नहीं बुनना है, इस तरीके से नहीं बुनना आपको, उल्टा उल्टा आपको इस तरीके से बुनना है। देखिए ये देखिए ये बैक साइड से बुनना उल्टा इस तरीके से, ठीक है। ये फंदा थोड़ा टाइट रहता, पहले आप इसको थोड़ा खींच लीजिए, उसके बाद आप इस तरीके से इसको उल्टा बुन सकते हैं। ये देखिए बैक साइड से ऐसे, ठीक है। ये इस ये ऐसा बुनने से आपकी बुनाई के साइड में एक अच्छी चेन निकलेगी, ठीक है। फिर देखिए ये हो गया, फिर ये तो बीच के उल्टा है जो, इसको आप बैक साइड में सीधा बुनेंगे, ठीक है। फिर वो जो तीन फंदे के दो हो गए थे उसे, ये देखिए फिर आपका एक सीधा, ठीक है। आप धागा आगे करेंगे, फिर ये ये उल्टा फंदा है, देखिए जो यहाँ से आपने चेन टाइप का बनाया था, अब इस इस उल्टे को आपको नॉर्मल उल्टा नहीं बुनना, आपको इस तरीके से बुनना है इधर से निकाल के, ठीक है। ऐसे उल्टा बुनेंगे, उसके बाद धागा बैक, फिर ये आपका सीधा फंदा आ गया। फिर देखिए आपके दो जो बुनाई के फंदे बीच वाले हैं, ये दो आप उल्टा बुनेंगे, फिर धागा बैक, फिर इसके बगल वाला आप ये जो आगे उल्टा था ये बैक में सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे, देखिए ये उल्टा है, ये चेन वाला उल्टा है, देखिए इसको आप इस तरीके से ये देखिए इधर से बुनेंगे, ठीक है, ऐसे बुनेंगे, ये उल्टा हो गया। फिर आपके एक सीधा, फिर दो आगे, ये दो बुनाई के हैं, ये आप उल्टा बुनेंगे, ये दोनों फंदे उल्टे, ठीक है। अब आप धागा बैक करेंगे, फिर एक आपका सीधा जो आगे उल्टा था वो सीधा, और देखिए जो ये चेन वाला है इसको आप, ये उल्टे को आप हर टाइम इस तरीके से बुनेंगे। देखिए सीधे साइड से भी बैक साइड से सीधा बुनेंगे और उल्टे साइड से भी बैक साइड से उल्टा बुनेंगे। ये देखिए फिर एक सीधा, फिर धागा आगे, फिर ये दो बुनाई के उल्टे, एक दो, फिर धागा बैक, फिर आपका ये सीधा फंदा है, ठीक है। अब ये उल्टा है, ये चेन वाला उल्टा है साइड वाला, तो इसको आप इस तरीके से बुनेंगे इधर से, ये देखिए ऐसे निकाल के ये बुनेंगे। फिर देखिए ये आपका लास्ट फंदा है, इसको आप बैक साइड से उल्टा बुन लीजिए। देखिए अब ये आपकी फर्स्ट थर्ड रो है और देखिए फ्रंट साइड का आ गया आपका। देखिए फिर आप इस फंदे को आप उतार लीजिए। देखिए अब आपका ये सेकंड ये चेन वाला फंदा है, ठीक है। इसको आप ऐसे नहीं बुनेंगे, इसको आप जैसे बैक साइड से आपने उल्टे में भी बैक साइड से डाला था, आपको सीधे में भी ये देखिए इस तरीके से बुनना है, इसको यहाँ से बुनना है, ठीक है। ये हो गया।
उसके बाद आपका ये उल्टा आ गया, ठीक है। अब देखिए, अब ये आपके दो फंदे हैं, देखिए ये एक फंदा घट गया था बीच में यहाँ पे, तो अभी आपको यहाँ पे फिर से तीन फंदे करने हैं। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, देखिए ये दो फंदे पहले आप फर्स्ट फंदा बुनेंगे, ठीक है। अब आपको ये ऐसे घुमाना है बैक साइड को, फिर उसके बाद आपको एक और सीधा बुनना है। देखिए आपके फिर तीन फंदे हो गए, फिर आपको धागे आगे करके ये, ये बुनाई के बगल वाला उल्टा बुनना है, फिर धागा बैक करेंगे, फिर देखिए ये जो चेन निकली है इसे आप बैक साइड से बुनेंगे ऐसे सीधा, ठीक है, ये बुना, फिर उसके बाद आपका ये एक उल्टा, फिर धागा बैक करेंगे, फिर देखिए एक सीधा बुनेंगे, फिर आपको यहाँ पे एक फंदा बढ़ाना है, ये देखिए ये तीन आपके तीन हो गए, ये देखिए, फिर आप धागा आगे, फिर एक उल्टा, फिर धागा बैक करेंगे, फिर ये चेन है इसको आप बैक साइड से ही बुनेंगे, ये देखिए इस तरीके से, फिर धागा आगे, फिर एक उल्टा, ठीक है, फिर धागा बैक, फिर देखिए ये दो बुनाई की हैं, इसे तीन करना है। देखिए पहले एक फंदा बुनेंगे, फिर उसके बाद जाली डालेंगे, फिर एक और फंदा बुनेंगे, ठीक है, ये हो गया। फिर आगे धागा, फिर एक उल्टा, फिर धागा बैक, और ये देखिए ये सीधा फंदा है वो चेन वाला, इसको बैक साइड से ऐसे ऐसे बुनना है, ये देखिए, फिर उल्टा, एक उल्टा, फिर धागा बैक, फिर देखिए एक सीधा बुनेंगे, फिर यहाँ पे आपको धागा एक फंदा बढ़ाना है, ठीक है, थर्ड रो आपकी है, ये देखिए ऐसे बढ़ाएंगे, फिर धागा आगे, फिर एक उल्टा बुनेंगे, ठीक है, फिर धागा बैक, ये फिर चेन वाला है तो फिर आपको इसको बैक साइड से इस तरीके से बुनना है, ये देखिए, फिर ये साइड का एज स्टिच है, इसे आप एक इधर, सॉरी, आप इसे सी, सीधे साइड से सीधा ही बुन लीजिए, ठीक है, ये देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए आपकी फोर्थ रो और ये लास्ट रो है बुनाई की, इसके इसे आप इस तरीके से उतार लीजिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये उल्टा आपको ऐसे नहीं बुनना है क्योंकि ये चेन वाला उल्टा है, तो इस उल्टे को आपको देखिए इस तरीके से बुनना है, इधर से इधर से निकाल के इस तरीके से बुनना है, ये आपका उल्टा हो गया, ठीक है। फिर आपको एक सीधा फंदा बुनना है ये, फिर आपको एक, ये देखिए अब ये हमने जो बीच में एक फंदा बढ़ाया था, पहले दो थे उल्टे, अब तीन हो गए, देखिए इसको उल्टा, और ये जाली वाले को भी आपको एक फंदा ही बुनना है, ये देखिए इस तरीके से, दो, ये तीन, ठीक है, ये ये हो गया। अब अब आपको इसके बगल वाला सीधा बुनना है। फिर देखिए ये चेन वाला है, इसको आपको ऐसे उल्टा ना बुन के देखिए बैक साइड से उल्टा बुनना है इस तरीके से, ये ये देखिए इस तरीके से उल्टा बुनेंगे, फिर धागा बैक, फिर एक सीधा, ठीक है, फिर धागा आगे, ये देखिए ये बुनाई के तीन उल्टे हैं, ये देखिए एक ये उल्टा, एक ही जाली से फंदा बना है, इसे भी आपको फंदा बनाना है, फिर एक उल्टा, फिर धागा बैक, फिर देखिए एक सीधा, फिर ये चेन वाला है तो इसे आपको ऐसे करके बुनना है बैक साइड से, ठीक है, इस तरीके से उल्टा बुनेंगे, फिर धागा बैक, फिर एक सीधा, फिर धागा आगे, फिर ये देखिए एक और ये जाली वाला दूसरा और ये तीसरा, ठीक है, ये बुनाई के फंदे हैं। फिर धागा बैक करेंगे, फिर एक सीधा, फिर देखिए फिर ये उल्टा वही चेन वाला है तो इसको आप आगे से बुनेंगे इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से उल्टा बुनेंगे, फिर देखिए फिर आपको एक सीधा बुनना है, फिर आप धागा आगे करेंगे, फिर एक उल्टा बुनेंगे, फिर देखिए एक उल्टा, फिर ये जाली वाला भी आपको एक फंदा ही बुनना है, फिर एक तीसरा, देखिए तीन उल्टे हो गए, फिर एक सीधा फंदा हो गया, फिर देखिए धागा आगे, फिर ये उल्टे को आपको इसी तरीके से बैक साइड से बुनना है। ये देखिए ऐसे उल्टा बुनेंगे, फिर इसके बगल वाला भी आप ऐसे उल्टा बुन लीजिए, एज स्टिच है, ठीक है। अब देखिए आपकी ये ये देखिए आपकी ये बुनाई यहाँ पे रेडी हो गई है, ठीक है। ये बुनाई फोर रोज़ में complete होने वाली है, तो ये यहाँ पे आपकी बुनाई रेडी हो गई है। देखिए मैं आपको एक लाइन और बना के बताती हूँ, फिर आपको उसी तरीके से रिपीट करना। ये फर्स्ट रो है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में जो फर्स्ट रो यहाँ पे बताई थी वही है। उसके बाद आपको चार रोज़ वैसे ही complete करनी है जिसे मैंने अभी आपको बताई है। देखिए ये आप उतार लीजिए फर्स्ट फंदा, देखिए ये चेन वाला फंदा है, इसको आप बैक साइड से ऐसे सीधे बुनेंगे, ये देखिए, ठीक है। ये फिफ्थ रो है, बुनाई आपकी फोर रोज़ में complete हो गई। ये आपकी फिर इस नई वाली बुनाई स्टार्ट होगी यहाँ से। जैसे देखिए ये बॉक्स टाइप के दिख रहे हैं, ये बॉक्स हो गए। अब देखिए ये सीधा बुना, फिर आपको एक उल्टा फंदा बुनना है, फिर धागा बैक करेंगे। देखिए ये फर्स्ट रो आपने बुना था कि एक सी, सीधा बुना था, फिर एक उल्टा, फिर तीन सीधे बुने थे आपने। देखिए इस तरीके से, तो वही रो है, देखिए तीन सीधे बुने। देखिए फर्स्ट रो थी तो ये वाला फंदा आपको, ये देखिए, ठीक है, इस तरीके से, फिर एक उल्टा, फिर ये देखिए सीधे वाले को आपको हर टाइम इस बैक साइड से सीधा बुनना है, ये सिर्फ चेन वाले को, ठीक है। और ये उल्टा, फिर आपको तीन सीधे बुनने हैं, एक, दो, दो और ये तीन सीधे हो गए। तीन सीधे के बाद ये देखिए ये थर्ड वाले को आपको इसके आगे निकालना है, ये हो गया। फिर आपको धागा आगे करके एक उल्टा बुनना है, फिर धागा बैक, ये चेन है, चेन को आपको देखिए इधर से बुनना है सीधा, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद एक उल्टा, फिर धागा बैक, फिर तीन सीधे बुनने हैं, एक, दो, तीन सीधे। फिर उसके बाद इसको आपको इसके आगे निकालना है, देखिए थर्ड वाले को इन दो फंदों के आगे, फिर आगे, फिर आपको एक उल्टा बुनना है, फिर धागा बैक करेंगे, फिर ये चेन वाले फंदे को आपको इधर से देखिए बैक साइड से सीधा बुनना है, फिर आपको उल्टा बुनना है एक, फिर धागा बैक, फिर देखिए तीन आपके बुनाई के फंदे सीधे जाएंगे। उसके बाद ये थर्ड वाले को आपको ये देखिए इस तरीके से इनके आगे निकालना है, फिर धागा आगे, फिर एक उल्टा, फिर देखिए धागा बैक, फिर ये चेन वाला फंदा है, इसको आपको बैक साइड से सीधा बुनना है, ठीक है। फिर ये आपका एज स्टिच है, इसे आप सीधा बुन लीजिए। देखिए ये देखिए इस तरीके से आपकी ये बुनाई रेडी हो गई है। देखिए बैक साइड में आपको फिर जिस जिस तरीके का दिख रहा है वही बनाना है, ऐसे ही आपको ये फोर रोज़ रिपीट करनी है, तो आपकी ये बुनाई इस तरीके की हो जाएगी। ये देखिए बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है और easy भी है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये बुनाई पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.